नमस्कार मित्रों, मैं हूं NITian Bhanu और आपका चैनल एडवर्टेक्स पे स्वागत है। मित्रों, आगे बढ़ने से पहले एक छोटी सी रिक्वेस्ट, लाइक, सब्सक्राइब और शेयर कर दें, अपने मित्रों को भी बताएं, वीडियो को पूरा देखें, अंत तक देखें, ठीक है। कुछ तो सीखने मिलेगा ही आपको। अगर आपको आता हो तो भी थोड़ा स्किप करके देख लें, और नहीं आता है तो आप डिटेल्ड में देख लें, ठीक है। और अपना प्यार बरसाइए, वीडियो को अंत तक देखिए। चलिए आ जाते हैं टॉपिक पर। तो लास्ट पार्ट हमने क्या देखा था, हमने देखा था कि एक cube, cuboid और cylinder जो कि हॉलो है, ठीक है। cuboid कैसा होगा, हॉलो cuboid होगा, जिसमें आपका सिर्फ लेटरल सरफेस एरिया होगा। इस cuboid में क्या हो रहा है, ये वाला एरिया और ये वाला इधर वाला एरिया नहीं है, मतलब सिर्फ लेटरल सरफेस एरिया की बात कर रहे हैं, राइट। cylinder के केस में भी हम क्या कर रहे थे, सिर्फ लेटरल सरफेस एरिया की बात कर रहे थे, ऊपर नीचे जो दो सर्कल होता था उसका एरिया हम लोग नहीं ले रहे थे, ठीक है। तो क्या हो देख रहे थे हम कि अपने पास अगर cylinder है, ठीक है, अपने पास अगर एक cylinder है, इसको अगर हम काटते जाएंगे तो हमको मल्टीपल रिंग्स मिल रहे थे, रिंग्स, रिंग्स ही बोल रहा हूँ मैं अभी, ठीक है, रिंग्स बन रहे थे। इसको अगर हम ये cuboid था उसको काटते जा रहे थे तो हमको क्या मिल रहा था, मल्टीपल रेक्टेंगल्स मिल रहा था, ठीक है। और cube काटते जा रहे थे तो हमको क्या मिल रहा था, मल्टीपल स्क्वायर्स मिल रहा था, ठीक है। अदर वे राउंड क्या था कि अगर हम स्क्वायर्स को, मल्टीपल स्क्वायर्स को जोड़ दें तो हमको cube मिल जाएगा जिसका सिर्फ लेटरल सरफेस एरिया होगा, टॉप और बॉटम एरिया जो है वो खाली होगा, ठीक है। cuboid के केस में भी लेटरल सरफेस एरिया होगा, टॉप और बॉटम खाली होगा। और cylinder के केस में भी हमको लेटरल सरफेस एरिया यानी कर्व्ड सरफेस एरिया मिल जाएगा और टॉप और बॉटम का जो एरिया है वो खाली दिखेगा। खाली मतलब एक पाइप जो होता है, जैसा पाइप होता है ना, पाइप को आप काट दीजिए तो कैसा दिखेगा, लेटरल सरफेस एरिया होगा, आगे और पीछे आपको आर पार दिख जाएगा, ठीक है, वैसा कुछ। अब इसको हम एक्सटेंड करते हैं, कहाँ पर, इसको एक्सटेंड करके लेके आते हैं हम लोग volume वाले पार्ट पर। volume वाले पार्ट में क्या होता है, एक सॉलिड रॉड लेते हैं। सॉलिड रॉड कहने का मतलब क्या है कि अंदर कुछ भी खाली नहीं है, सब कुछ भरा हुआ है, अंदर सब भरा हुआ है। अब क्या करेंगे कि फर्स्ट वे इज कि इसको हम लोग काटते हैं, इस रॉड को हम काटते हैं तो हमको क्या मिलेगा, आप सोच के देखिए आपको क्या मिलेगा। आपको मिलेगा एक सिक्का, यहाँ रिंग मिल रहा था, यहाँ एक सिक्का मिलेगा, सिक्का जैसा, कॉइन जैसा कुछ मिलेगा। उस पर एक दो तीन चार रुपये नहीं लिखा हुआ होगा, ठीक है, चार तो होता भी, तीन भी नहीं होता, एक दो पाँच, ठीक है, दस, ठीक है, वो सिक्का मिलेगा जिसपे ये वैल्यूज़ नहीं लिखे होंगे, बस सिक्का जैसा होगा, एक कॉइन जैसा होगा, ठीक है, ये मल्टीपल कॉइन्स मिलेगा आपको, ठीक है। इस केस में क्या होगा, आपको रेक्टेंगुलर एक शीट जैसा मिलेगा, रेक्टेंगुलर शीट जैसा मिलेगा, जो कि ये पूरा फिल्ड अप होगा, ठीक है। आपने किसको काटा है अभी, cuboid को काटा, जो कि पूरा फुल था, जैसा आप मान लीजिए ईंटा, ठीक है, ईंटा को आप काटते जाइए तो आपको क्या मिलेगा, एक ऐसा छोटा सा ये शीट जैसा मिलेगा जो कि बहुत पतला है और उसका पूरा एरिया भरा हुआ है। यहाँ पर पहले हम रेक्टेंगल मिल रहा था, रेक्टेंगल सिर्फ पेरीमीटर वाला पार्ट मिल रहा था, अंदर खाली था, ठीक है। इसका कुछ एग्जाम्पल हो सकता है, अगर कोई प्लास्टिक का ऐसा ऑब्जेक्ट हो, फर्स्ट केस में हमको जो मिल रहा था वो प्लास्टिक का कुछ ऐसा ऑब्जेक्ट मिल रहा था, ठीक है, जिसमें क्या था कि ये वाला पार्ट जो था वो बैक माने खाली था, कुछ नहीं था, और ये वाला पार्ट पूरा फिल्ड अप था, राइट। इस केस में क्या होगा, हमको इस केस में हमको एक शीट जैसा मिलेगा, रेक्टेंगुलर शीट जैसा मिलेगा, ठीक है, ऐसा पूरा पूरा फिल्ड अप होगा ये। स्क्वायर के केस में क्या होगा, ठीक है, स्क्वायर केस में पहले पूरा वो खाली था, ये है ना, इतना ऐसा मिल रहा था कुछ, ठीक है, बीच वाला पोर्शन जो है ये ये खाली था, इसमें पूरा फिल्ड अप मिलेगा हमको, पूरा फिल्ड अप मिलेगा। तो जब आप cuboid cube को काटेंगे तो आपको एक स्क्वायर का शेप मिलेगा जो कि पूरा फिल्ड अप होगा और शीट जैसा होगा। cuboid के केस में आपको एक रेक्टेंगुलर चीज़ मिलेगा जिसका अंदर पूरा फिल्ड अप होगा, और cylinder के केस में आपको एक सिक्का जैसा मिलेगा, गोल जैसा कुछ मिलेगा जिसका अंदर पूरा फिल्ड अप होगा, ठीक है। अब हम इसको काट रहे हैं तो ऐसा बन रहा है, cube, cuboid और cylinder सॉलिड की बात हो रही है, सॉलिड है, ठीक है ना, ये तीनों ही सॉलिड है, तीनों ही सॉलिड है, ठीक है, पूरा पूरा भरा हुआ है। तो जब हम काट रहे हैं तो हमको ऐसा मिल रहा है। Now the other way round क्या है कि अगर हम ऐसा ऐसा सिक्का ले लें, आप अगर सोचिए ऐसा कि आपके पास अगर दस सिक्के हों, सिक्का मेरे पास नहीं है, सिक्का कौन रखता है, अब तो पे, पेटीएम चलता है, है? तो अगर आपके पास मान लीजिए दस सिक्के हैं, दस सिक्का को आप गेट के देखिए तो क्या दिखेगा आपको, सॉलिड cylinder दिखेगा, ठीक है। वैसे ही अगर आपके पास रेक्टेंगुलर शीट्स हैं, उनको आप एक के ऊपर एक रखते जाइए तो आपको क्या मिल जाएगा, आपका एक कॉपी बन जाएगा, ठीक है। मान लीजिए पेपर का है, उसका एग्जाम्पल तो मैं दिखा सकता हूँ आपको। जैसा कि ये डायरी है, ये डायरी आप देख रहे हैं, तो ये डायरी का शेप क्या है, cuboid का शेप है, ठीक है। इस cuboid के शेप में, इस cuboid को शेप को क्या फॉर्म करा, अगर हम इसको काटते जाएंगे तो हमको एक ये मिलेगा, फिर ये पेज मिला, ये पेज मिला। Now this page are rectangular pages, और इस पेज का अंदर वाला पूरा ये फिल्ड अप है, ठीक है। उस केस में क्या हो रहा था, सिर्फ आपको बाउंड्री बाउंड्री मिल रहा था, इस केस में पूरा फिल्ड अप मिल रहा है आपको volume के केस में, ठीक है। ये देख रहे हैं पूरा फिल्ड अप मिल रहा है, right. Similar similarly for the cube, ठीक है। ये इसको अगर काट दें, इसको हम cube cube बना दें, cube तो नहीं बनेगा ऐसे, cuboid ही बनेगा। cube बनाने के लिए कुछ है, cube बनाने के लिए फिलहाल मेरे पास कुछ दिख नहीं रहा है, बट आप समझ लीजिए रेक्टेंगल का ही स्पेशल केस, जो cuboid का ही स्पेशल केस क्या होता है, cube होता है जिसमें हर साइड जो है वो बराबर होते हैं, ठीक है। उसमें भी आप काटते जाएंगे तो आपको स्क्वायर शेप पेजेस मिलते चले जाएंगे, ठीक। अदर वे राउंड क्या था कि अगर हम इंडिविजुअल पेजेस को जोड़ते चले जाएं, स्क्वायर पेजेस हैं तो वो क्या मिल जाएगा हमको, cuboid cube मिल जाएगा, सॉलिड cube मिल जाएगा। अगर रेक्टेंगुलर पेजेस को जोड़ते चले जाएं तो सॉलिड cuboid मिल जाएगा। और सिक्कों को जोड़ते चल जाएं, दस सिक्के आप एक साथ रख लीजिए तो आपको क्या मिल जाएगा, cylinder मिल जाएगा। तो कहने का क्या मतलब है कि अगर आपको volume निकालना है, volume, volume इक्वल टू क्या होता है, space occupied, S P A C E space occupied, ठीक है। स्पेस कौन ऑक्यूपाई कर रहा है, सम ऑफ rectangular पेजेस। हमारा जो एग्जांपल है उसके हिसाब से मैं बता रहा हूँ, ठीक है। अगर आप पेज नहीं ले रहे हैं तो कुछ ऐसा ब्लॉक, ब्लॉक नहीं मतलब शीट जैसा होगा, ईंटा को आपने अगर काट दिया, ऐसा कटता नहीं है बट आपने मान लेते हैं काट लिया, ठीक है, तो आपको क्या मिलेगा, एक पतले पतले ईंटे का वो स्लाइस मिलेगा आपको, ठीक है। तो वो सम ऑफ rectangular पेजेस हो गया। या फिर क्या होगा cube के केस में, सम ऑफ स्क्वायर पेजेस, या क्या मिलेगा आपको, सम ऑफ कॉइन्स, ठीक है, जो कि सर्कुलर कॉइन्स होगा। सर्कुलर छुप तो नहीं गया, नहीं छुपा है, ठीक है। तो सर्कुलर कॉइन्स मिलेगा, सम ऑफ आपको क्या मिलेगा, सर्कुलर कॉइन्स मिलेगा, ठीक है। इतना आपको समझ में आ रहा है। तो अब ये सम निकालने का हम कोशिश करते हैं। जब ये मिल गया हमको तो हम क्या करेंगे, सम निकालने का कोशिश करेंगे। तो यहाँ लिखते हैं volume. अब ये देखिए, इसके केस में क्या होगा कि, अ, हम लोग स्क्वायर पेजेस का समेशन कर रहे हैं, तो ए स्क्वायर ये होगा plus A square plus A square up to कुछ वैल्यू होगा, अप टू कुछ होगा, हम उसको देखते हैं क्या होगा, ठीक है। इसके सॉलिड केस में क्या होगा, लेंथ इंटू ब्रेथ, एल बी लिख लेते हैं इसको, L B plus L B plus L B, ठीक है, कोई दिक्कत यहाँ पर, अप टू समथिंग, ठीक है। और cylinder के केस में क्या होगा, pi r square, area of circle क्या होता है, पाई आर स्क्वायर, पूरा एरिया भरा हुआ है, यहाँ भी हमने एरिया ही लिया है ना, रेक्टेंगल का एरिया लिया है, स्क्वायर का एरिया लिया है, तो हम लोग सर्कल का भी एरिया ही लेंगे, कॉइन का एरिया ही लेंगे। Pi r square plus pi r square plus pi r square up to something. अब ये अप टू समथिंग कितना होगा, आप कितनी बार इसको जोड़ेंगे, जितना उसके हाइट होगा उसके बराबर जोड़ेंगे, मतलब जितना उसका हाइट होगा उतना ही तो आप उसका पीस काट पाएंगे ना। जितना ही आपका, मान लीजिए दस सिक्के हैं तो इसका हाइट कितना हो गया, दस हो गया, एक का तो एरिया कुछ हो गया इंटू उसका टेन, तो ये अप टू हाइट आ जाएगा। क्या हो जाएगा, हाइट, ठीक है, जी जहाँ तक हाइट होगा वहाँ तक इसको हम जोड़ेंगे अप टू हाइट तक, ठीक है। अब इसको कैसे इंटरप्रेट करें, मान लेते हैं हमारे पास two plus two plus two plus two है, ठीक है, अप टू हाइट है, ठीक है, हाइट मान लेते हैं कुछ है वैल्यू फोर्टी टाइम्स बोल लेते हैं, फोर्टी टाइम्स। तो इसको हम क्या लिख सकते हैं, equal to two into forty लिख सकते हैं, ठीक है। ये आपको समझ में आ रहा होगा। थोड़ा इसको मैं और एक बार, अ, अलग तरीके से बता देता हूँ, छोटा एग्जाम्पल लेते हैं, छोटा एग्जाम्पल में आराम से समझ में आता है। मान लेते हैं चार ही है, हाइट क्या है, चार ही है, तो चार मैंने सीधा सीधी यहाँ पे चार लिखा हुआ है, तो टू इंटू फोर लिख सकते हैं इसको, तो ये भी एट दे रहा है और ये भी एट दे रहा है, ठीक है। तो कितनी बार आपने ऐड किया वो कि, कि, कितनी बार कितना आएगा, जितना वो शीट होगा, शीट कितना होगा जितना उसका हाइट होगा, ठीक है। कहने का ये मतलब है कि जितनी बार उसका हाइट होगा उतने से अगर उसके एक को मल्टीप्लाई कर दे तो हमको वो वैल्यू दे देगा। वही मैं two plus two plus two plus two से बता रहा था कि अगर चार बार टू को अगर ऐड कर रहे हैं तो एक उसका सिंगल का वैल्यू प्लस इंटू उसका हाइट कर देंगे तो सीधा आंसर आ जाता है। तो इसका, अ, cube के केस में हाइट कितना है, cube के केस में हाइट ए है, तो ए स्क्वायर इंटू ए, हो जाएगा। ए स्क्वायर इसका एरिया हो गया और नंबर ऑफ ऑकरेंस उसका हाइट के बराबर हो गया। एल बी इंटू एच हो गया, एल बी रेक्टेंगल का एरिया हो गया, नंबर ऑफ ऑकरेंस उसका हाइट हो गया। इस केस में क्या होगा, पाई आर स्क्वायर, ठीक है, एरिया हो गया इंटू नंबर ऑफ ऑकरेंस उसका हाइट हो गया, तो ये इसका volume हो जाता है, ठीक है, equals to A cube equals to L B H and this is equals to pi R square H. छुपा तो नहीं, नहीं छुपा है। वो मेरा क्या होता है ना, मेरा फोटो के पीछे कभी-कभी आ जाता है, तो वो दिमाग में रखना पड़ता है कि कहाँ के बाद हो सकता है, तो मैं थोड़ा चेक करता रहता हूँ बीच में, ठीक है। तो ये अपना volume आ गया। समझ में आ रहा है आपको कि हम क्या कर रहे हैं, स्लाइसेस ले रहे हैं, स्लाइसेस का एरिया ले रहे हैं और कितनी बार वो ऐड हो रहा है उससे उसको गुना कर रहे हैं, ठीक है। तो गुना कितनी बार हम करेंगे, जितना उसका हाइट होगा, क्योंकि जितना हाइट होगा उतना ही तो आप स्लाइस काट पाएंगे ना उसका, ठीक है। चलिए, तो ये हो गया इसका volume. अब इसमें दो, दो चार चीज़ें हैं, volume वाले पार्ट को समझ में आ गया होगा आपको। अब इसमें दो चार पॉइंट्स है वो सब हम लोग देखते चलते हैं। और हाँ, यहाँ से एक और चीज़ जो ये हो गया, ए cube यहाँ लिखा हुआ था, तो ये तीन बार जब ऑकरेंस हो रहा है तो क्या होगा, इसका यूनिट मीटर cube होगा, सेंटीमीटर cube होगा या फिर मिलीमीटर cube होगा, जिसमें भी है हमको नहीं पता है, लेकिन ऐसा ही कुछ होगा, ठीक है। इसका भी सेम और इस, इसके लिए भी सेम, मतलब cylinder के लिए भी सेम आ जाएगा। तीन बार ऑकरेंस होता है तो तीन, तीन बार मीटर आएगा, तीन बार मीटर आएगा मतलब उसका जो वैल्यू है वो क्यूबिक मीटर्स में या क्यूबिक सेंटीमीटर्स में आएगा, ठीक। अब यहाँ पे एक दो चीज़ है किताब में जो हम दिया हुआ है, उसको हम लोग लेते चलते हैं और आगे बढ़ते चलते हैं। आए किताब पे वापस, ठीक है। अब ये थोड़ा बहुत है जो हम लोग लास्ट लेक्चर में देख चुके हैं। One cubic centimetre equals to one centimetre, one centimetre, one centimetre. एक क्यूबिक सेंटीमीटर क्या लिख सकते हैं, तीन बार centimetre equals to one centimetre cube लिख सकते हैं, ठीक है। तो लिखने के टर्म में ऐसे लिखते हैं, वन क्यूबिक सेंटीमीटर लिखते हैं, और अगर नंबर के टर्म्स में लिखना है तो वन सेंटीमीटर इंटू पावर थ्री है, ठीक है। अब वन सेंटीमीटर का वैल्यू कितना होता है, टेन मिलीमीटर होता है, टेन मिलीमीटर, टेन मिलीमीटर, तो आपको ये फिल इन द ब्लैंक्स दिया हुआ तो ये क्या हो जाएगा, हज़ार हो जाएगा, ठीक है। तो one centimetre cube equals to one thousand metre cube, sorry millimetre cube है ये, ठीक है। Similarly for metres, one metre cube, अब वन मीटर cube कितना सेंटीमीटर cube होगा, तो एक मीटर बराबर कितना होता है, one metre equals to hundred centimetre, ये ठीक है। तो यहाँ लिख सकते हैं, लिख दिए सीधा, इसको लिख सकते हैं हम लोग hundred centimetre into hundred centimetre into hundred centimetre, ठीक है। तो ये तीन सेंटीमीटर मिला के सेंटीमीटर cube लिख रखा है। अब इसका वैल्यू लिखना है आपको, तो एक में कितना जीरो आ जाएगा, छः जीरो आ जाएगा, एक दो तीन चार पाँच छः, ठीक है। या एक इसको लिख सकते हैं टेन की पावर सिक्स सेंटीमीटर cube, ठीक है। अब ये भर के देखिए आपसे हो जाना चाहिए, ठीक है। बस उसका वैल्यू पुट किया है। अब ये भी बता ही देता हूँ, ये तीन सेंटीमीटर है ना हमारे पास, तो ये सेंटीमीटर cube आ गया। पॉइंट वन इंटू थ्री कितना हो जाएगा, ठीक है। पॉइंट वन को क्या लिख सकते हैं, वन बाई टेन यानी वन बाई थाउजेंड हो जाएगा, ठीक है। वन बाई थाउजेंड को और क्या लिख सकते हैं, वन बाई थाउजेंड को लिख सकते हैं पॉइंट जीरो जीरो वन, ठीक है, सेंटीमीटर cube.
ठीक, क्लियर है? ये कन्वर्जन आपको आना चाहिए, ये कन्वर्जन का आपको ध्यान रखना है। अगर यूनिट्स अलग हैं तो आप कन्वर्ट करें, ठीक है। कन्वर्ट करने का सीधा तरीका है कि एक इंडिविजुअल का आपको पता है कि एक metre equals to one metre equals to hundred centimetre, one metre equals to thousand millimetre, ठीक है, one centimetre equals to ten millimetre. तो ये सब आपको याद रखने हैं और बस उसका वैल्यू पुट कीजिए और आप निकाल सकते हैं। थोड़ा भी कन्फ्यूजन हो तो आप ऐसे ही याद कर लीजिए, one metre equals to one thousand millimetre, यहाँ तक तो सबको याद रहता है। कहाँ गया ये, आ गया। One millimetre, one metre equals to one thousand millimetre. अगर मिलीमीटर में वैल्यू है, मीटर में लेके जाना है तो क्या लिखेंगे, वन मिलीमीटर का वैल्यू इक्वल्स टू ये मीटर है, equals to one by one thousand metre, ठीक है। ये सीधा आ जाता है आपका, ठीक है। जहाँ भी वो मिलीमीटर हो उसको हटा करके वन बाई थाउजेंड मीटर क्लिक दीजिए, आपका कन्वर्जन हो जाएगा। Similarly for centimetre, one metre equals to hundred centimetres, ठीक है, one centimetre equals to one by hundred metre. तो अगर मीटर में मीटर लिखा हुआ सेंटीमीटर में बदलना है तो सीधा सौ सेंटीमीटर लिख दीजिए। अगर सेंटीमीटर लिखा मीटर में जाना है तो वन बाई हंड्रेड इसे मल्टीप्लाई करके आप कर सकते हैं, ठीक है। अब इसको आप करके देखिए, ये सब अब आराम से होगा, ठीक है। लेंथ ब्रेथ हाइट पता है, यहाँ भी लेंथ ब्रेथ और हाइट पता है। एल बी एच हमने फॉर्मूला भी डिराइव किया ना, कैसे निकालते हैं, ठीक है। बस उसी का वैल्यू पुट करना है आपको और इसका मल्टीप्लाई करके देखना। आप ये देखेंगे कि कैसे भी आप इस ब्लॉक को सजाएंगे आपका volume हमेशा थर्टी सिक्स ही आएगा, ठीक है। कहने का ये मतलब है कि पानी, एक गिलास पानी अगर आप ग्लास में रख लें तो उतना ही पानी होगा, उसी को आप ट्रांसफ़र करके बाल्टी में डाल दें तो पानी तो उतना ही रहेगा, मतलब पानी का volume जो है हर जगह सेम ही होगा, ठीक है। चलिए अब ये करके देखिए, एक्सरसाइज आसानी है, कुछ इसमें था नहीं तो मैंने इसलिए इसको नहीं उठाया है। ये शीट ऑफ पेपर वाला एग्जाम्पल मैं आपको बता चुका हूँ, यह पढ़ के देखिए आपको सब समझ में आएगा, ठीक है। इसका आप आराम से निकाल सकते हैं volume cuboid का। cube की बात हम कर ही चुके हैं, यहाँ हमने इसको ए माना था, यहाँ पर एल माना है, एल cube हो गया, हमने इसको क्या माना था, ए cube माना था, ठीक है। तो ये आप इसका volume निकाल लीजिए ए cube से, इसका भी ए cube से निकल जाएगा, ठीक है। हाँ, एक सवाल यहाँ बनता है, Arrange 64 cubes of equal size, 64 cubes of equal size as many ways as you can to form a cuboid. Find the surface area of each arrangement. Can solid surface, solid shapes of same volume have same surface area? Can solid shapes or same volume have same surface area? जरूरी नहीं है, ठीक है, हो सकता है लेकिन जरूरी नहीं है, ठीक है। अब volume मान लेते हैं, एक cuboid का volume है, एक cuboid का volume है मान लेते हैं सौ मान लेते हैं, ठीक है, और एक cylinder का volume है सौ। तो अब आप सोच के देखिए कि इन दोनों का सरफेस एरिया सेम हो ये ज़रूरी है? ये ज़रूरी नहीं है। हो सकता है कि हम कुछ ऐसा अरेंजमेंट कर रहे हैं कि हमारा जो सरफेस एरिया है वो सेम आ जाए, लेकिन ये चीज़ ज़रूरी नहीं है, ठीक है। आप ये पढ़ के देखिए, ये करके देखिए, दिमाग थोड़ा दौड़ाइए, आ जाएगा आपको भी।
जो इंपॉर्टेंट पार्ट है, जो कॉन्सेप्चुअल पार्ट है, वो मैं खुद ही कवर करता जा रहा हूँ। जो थोड़ा ज़्यादा दिमाग लगाना है वो भी कवर करता जा रहा हूँ। जो एवरेज दिमाग लगाना है तो थोड़ा आप भी लगाइए, तो उससे बेसिकली आपको ही तो सॉल्व करने है ना सवाल, ठीक है। अब ये आ गया हमारा एरिया, कितनी बार एरिया जोड़ेंगे, जितनी बार हाइट होगा, इसे हाइट से मल्टीप्लाई कर दिया और हमको ये volume मिल गया, ठीक है। अब इसका वैल्यू निकाल सकते हैं आप आराम से, ठीक है। पाई, पाई आर स्क्वायर एच से pi r square h, pi r square h. तो आपको याद कैसे रखना है कि एक सर्कल का एरिया इंटू हाइट, ठीक है। कर्व सरफेस एरिया कैसे निकाल रहे थे, पेरीमीटर का वैल्यू, पेरीमीटर का वैल्यू इंटू हाइट, ठीक है। कर्व सरफेस एरिया ऐसे निकाल रहे थे। टोटल सरफेस एरिया कैसे निकाल रहे थे, पेरी-, पेरीमीटर का वैल्यू इंटू हाइट से हमको कर्व सरफेस एरिया मिल गया, प्लस टू स्क्वायर का, सॉरी टू ये, अ, सर्कल का एरिया, क्योंकि जो झाँप रहे थे ना, ऊपर नीचे से झाँप रहे थे, तो दो सर्कल का एरिया आ जाएगा। एक सर्कल का एरिया होता है पाई आर स्क्वायर, तो हमारे पास दो सर्कल थे, एक ऊपर था, एक ऊपर सर्कल था, एक नीचे सर्कल था, तो दोनों का एरिया, यही टोटल सरफेस एरिया था, टी एस ए, ये सी एस ए है, कर्व सरफेस एरिया है, ठीक है। तो अब इसी को आपने थोड़ा ये कर कर लिख लिया था, two pi r h plus r, ठीक है, ये इसका आ गया था आंसर, ठीक है। अब volume एंड Capacity, ठीक है, volume और Capacity पर आते हैं। ये थोड़ा सा मतलब इसमें एक दो पॉइंट है जो काफ़ी इंपॉर्टेंट है, जो कन्वर्जन पार्ट है, बाकी आपको समझना है इसमें थोड़ा, ठीक है। आप अपने दिमाग से समझिएगा, मैं बोलता जाता हूँ, आप बस सुनते चलिए, ठीक है ना, मतलब आपका काम भी वही है, मैं बोलता जाऊँ आप सुनते चलिए और समझते चलिए। volume क्या होता है और Capacity क्या होता है। मान लेते हैं कि मतलब दो, दोनों जो है वो ऑलमोस्ट सेम ही है, लेकिन थोड़ा सा डिफरेंस है, थोड़ा सा डिफरेंस है, ठीक है। डिफरेंस कैसे है कि मान लेते हैं एक cuboid है हमारे पास, cuboid रखें, हाँ, cuboid ही रखते हैं। आपके पास एक प्लॉट है, एक लैंड का प्लॉट है आपके पास, ठीक है, आपके पास एक लैंड का प्लॉट है, ठीक है। इस पर आपने एक दीवार खड़ा कर दिया, या आप सो, आप सोच रहे हैं कि मैं इस पर एक मकान बनाऊं, या आप इस सोच रहे हैं इस पर मैं कुछ बनाऊं, ठीक है, मकान छोड़िए कुछ बनाऊं। तो आप क्या करेंगे कि आप इसका ये निकालेंगे और आप मतलब इसका जो एरिया है, जो एरिया होगा इसका, वो आप निकालेंगे, इंटू हाइट कर देंगे, एरिया इंटू हाइट कर देंगे आप। इससे क्या मिल जाएगा आपको, volume मिल जाएगा कि हमारे पास volume इतना है। लेकिन आप ये सोच के देखिए कि आपने एक बार दीवार खड़ा कर दिया तो जितना volume आपने कैलकुलेट किया था उतना ही आपको volume मिलेगा क्या? आपने क्या किया, इसको, इस एरिया को आपने हाइट से मल्टीप्लाई कर दिया, आपको एक volume मिल गया, ठीक है। आप ये सोचिए कि जब आप इसमें दीवार खड़ा कर देंगे तो अंदर जो स्पेस मिलेगा क्या आपको उतना ही मिलेगा जितना आपने कैलकुलेट किया था। There is something that you neglected when you are calculating the volume, ठीक है। यही डिफरेंस पैदा कर देता है Capacity में कि आप क्या करेंगे, यहाँ दीवार बनाएंगे, आपने क्या किया, चारों साइड पे दीवार बना दिया, ठीक है। तो दीवार क्या किया, कुछ स्पेस दीवार ले लिया, ये वाला जो पोर्शन था वो दीवार ले लिया, है ना, ये वाला पोर्शन दीवार ले लिया, ठीक है। तो आपका क्या हो गया, घर तो तैयार हो गया आपका, घर तो तैयार हो गया आपका, ठीक, घर तो तैयार हो गया आपका, बट कुछ एरिया जो कुछ जो पार्ट था वो आपका ये ले लिया, ठीक है ना। कौन ले लिया कुछ पार्ट आपका, ये जो पार्ट था, ये वाला जो पार्ट है, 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 ये कौन ले लिया, ईंटा ले लिया, ईंटा और ऊपर का जो छत है वो ले लिया। तो आप देखेंगे कि आपका जितना एरिया इनिशियली volume आया था उतना आपको जगह नहीं मिल रहा है, क्योंकि उस जगह में, उस volume में, volume क्या है, एरिया ऑक्यूपाइड, तो पूरा जो आपने लिया था उसमें आपने क्या नेग्लेक्ट किया था, दीवार का विड्थ। दीवार का विड्थ भी तो आएगा, जब आप दीवार खड़ा करेंगे दीवार का विड्थ आएगा, चारों साइड से आएगा। जमीन तो जमीन पर तो जमीन भी बनाते हैं लोग, मतलब मिट्टी का है तो ऊपर आप प्लास्टर करेंगे, दो ईंटा लगाएंगे, एक एक ईंटा लगाएंगे, फिर उस पर प्लास्टर करेंगे, छत बनाएंगे, तो हर जगह जो है वो उतने ही हाइट में वो एक प्रॉपर एक मोटापा सा चारों साइड से, मतलब चारों नहीं छह साइड से, छह फेसेस हैं, छह साइड से वो थोड़ा थोड़ा एरिया ऑक्यूपाई कौन करेगा, दीवार करेगा। इससे क्या होगा, आपको जो अंदर रहने का जो जगह है वो इनिशियली volume जो आपने कैलकुलेट किया था उससे कम होगा। आपका volume घर का उतना ही है, ठीक है, volume आपका घर का उतना ही है, लेकिन Capacity कितना है, Capacity इज एरिया, एरिया नहीं मतलब Capacity इज volume जो आपको मिलता है कुछ करने के लिए। तो उस रूम में, जैसे अब यही रूम है, ठीक है, इस आप अब देखे होंगे कि जब आप छत पर जाते होंगे तो आपको दिखेगा कि भाई बहुत बड़ा एरिया है, लेकिन जब आप नीचे रूम में आते हैं तो आपको लगता है बड़ा छोटा एरिया है, भाई था तो वो उतना ही एरिया, अभी नीचे आके छोटा क्यों लग रहा है, क्योंकि ऊपर में आपको दीवार नहीं दिख रहा था और आपको पूरा फैला फैला दिख रहा था, दीवार जो स्पेस ले रहा है वो भी आपको दिख रहा था, आपको लग रहा था कि बहुत एरिया है, बहुत volume यहाँ पर मिल रहा है हमको, लेकिन जैसे ही आपने दीवार खड़ा कर दिया तो अंदर जो आपको पार्ट मिला दैट इज Capacity, ठीक है। तो volume क्या हो गया, पूरा पूरी जो हो गया वो volume हो गया, और Capacity क्या हो गया, जो आपको स्पेस मिलता है आजू बाजू का क्रिएट करके, वो आपको Capacity मिल गया। अब सवाल जब आता है, जब यहाँ पर सवाल आएगा तो जनरली हम उस पार्ट को नेग्लेक्ट कर देते हैं। किस पार्ट को नेग्लेक्ट कर देते हैं, छह फेस पे जो दीवार बना था, ठीक है, उसका जो विड्थ था, जो मैंने स्पेस खा रहा था ना कुछ हर साइड से, उसको हम लोग नेग्लेक्ट कर देते हैं। इसलिए हम कह देते हैं कि Capacity और volume are the same thing, volume and capacity are same thing. जैसे अभी एक टंकी है, टंकी का volume जब हम निकालेंगे तो उसका दो volume निकलेगा। पहला तो उसका अंदर जो स्पेस है, वो तो वो स्पेस एक्चुअली Capacity है उसका, एक टंकी है, पानी का टंकी है, उसके अंदर जो आपने volume निकाला दैट इज उसका Capacity के बराबर। लेकिन अगर बोलेगा टंकी का volume निकालो तो आप उसका बाहर से कैलकुलेशन करेंगे, तो उस बीच में तो उसका प्लास्टिक भी तो आएगा, उस volume के बीच में उसका प्लास्टिक भी आएगा, वो भी तो स्पेस ऑक्यूपाई कर रहा है। तो capacity is less than volume. लेकिन अगर आपने उस प्लास्टिक का जो विड्थ है उसको ए, ए, मतलब नेग्लिजिबल कर दिया, मतलब नहीं माना, नील, नील वैल्यू मान लिया, तो आप बोल सकते हैं Capacity और volume आर सेम थिंग। ठीक है, डिफरेंस समझ में आ गया आपको। चलिए आ जाते हैं इस पर। Volume refers to the amount of space occupied by an object. ठीक है, capacity refers to the quantity that a container holds. ठीक है, एक कंटेनर या एक रूम में आपको कितना स्पेस मिला, या कंटेनर या सब टंकी में आपको कितना स्पेस मिला, दैट इज Capacity. और volume क्या है, टोटल है, जो पार्ट आपने ये दीवार बनाने के चक्कर में मिस कर दिया वो भी उसमें volume में आता है। ठीक, अब ये थोड़ा इंपॉर्टेंट पार्ट है। ठीक है, यहाँ पे लिखा हुआ एक चीज, एक लाइन लिखा हुआ, if a water tin holds 100 centimeter cube of water then the capacity of water in this tin is 100 centimeter cube. Capacity is also measured in terms of liters, the relation is. अब ये रिलेशन आपको याद रखना है। ठीक है, रिलेशन क्या है कि ये वाला पार्ट आप याद रखिए, 1 लीटर इक्वल्स टू 1000 सेंटीमीटर क्यूब। ठीक है, क्योंकि ये तो आराम से बता सकते हैं ना, 1 मीटर क्यूब इक्वल्स टू इतना सेंटीमीटर क्यूब, क्योंकि 1 मीटर 100 होता है, तो देखिए कितना जीरो आ रहा है, दो दो चार दो छः जीरो आ गया। ठीक है ना, तो 1 मीटर बराबर 100 सेंटीमीटर होता है, तो तीन, तीन ठो सेंटीमीटर आएगा यहाँ पर, तो तीन ठो सौ भी आएगा और इसलिए ऐसा आ गया। ठीक है, आपको क्या याद रखना है कि 1 लीटर इक्वल्स टू 1000 सेंटीमीटर क्यूब या 1 मीटर क्यूब, 1 मीटर क्यूब इक्वल्स टू 1000 लीटर, ये आपको कंठस्थ याद रखना है। ठीक है, या फिर 1 लीटर इक्वल्स टू 1000 सेंटीमीटर क्यूब। ठीक है, अगर आपने ये याद कर लिया तो आपका मतलब आधा काम हो गया, इसमें ज़्यादा कुछ नहीं था। ठीक है, बाकी आप कन्वर्ट कर सकते हैं। आप, आप, आपको मान लेते हैं ये याद है तो मीटर क्यूब को आप सेंटीमीटर में ले, ले जा सकते हैं, मीटर क्यूब को आप मिलीमीटर क्यूब में ले, लेके जा सकते हैं, किलोमीटर क्यूब में लेके, किसी भी क्यूब में लेके जा सकते हैं। लेकिन आपको एक वैल्यू तो, एक इक्वेशन तो याद होना ही चाहिए। इन दोनों में से जो आपको समझ में आता है वो याद कर लीजिए। ठीक है, अगर आप मुझसे पूछेंगे तो मैं बोलूँगा ये वाला आप याद रखिए, 1 metre cube equals to 1000 litre, 1 metre cube में 1000 लीटर का Capacity होता है या पानी आता है। ठीक है, हम लोग अगर बोलते हैं कि टंकी का Capacity 1000 लीटर का है, बोलते हैं ना 1000 लीटर का टंकी है, तो कितना पानी उसमें अटेगा, 1 मीटर क्यूब पानी अटेगा उसमें। ठीक है, तो लीटर से मीटर का कन्वर्जन जो है सो आपको याद रखना है, तो आप कोई सा भी याद रख लीजिए दोनों ही में से, और आप ये कन्वर्जन कर सकते हैं। ठीक है, चलिए आ जाते हैं सवाल पे। ठीक है, find the height of the cuboid whose volume is इतना एंड बेस एरिया इज इतना। मैंने आपको बोला था ना बेस एरिया जो है वो शीट के बराबर का एरिया हो गया, उसको जोड़ते जाएंगे तो हमको क्या मिल जाएगा, volume मिल जाएगा। तो volume को डिवाइड कर दे अगर बेस एरिया से तो हमको हाइट मिल जाता है सीधा सीधी। ठीक है, a godown is in front of cuboid, godown is in form of cuboid of measure इतना, how many cuboidal boxes can be stored in it volume Cuboidal boxes can be stored in it if the volume of one box is इतना मीटर cube. ठीक है, ठीक है, तो हमको क्या पता चल गया, godown का volume पता चल जाएगा यहाँ से, और ये हमको दे दिया किसका volume, cuboidal बॉक्सेस, छोटे छोटे बॉक्सेस होंगे उनका volume दे दिया। तो बस इस वॉल, इस volume को इस volume से डिवाइड कर दीजिए, ठीक है, volume of godown divided by volume of one box, तो हमको क्या मिल जाता है, नंबर ऑफ बॉक्सेस जितना रख सकते हैं आप। ठीक, इसमें यूनिटरी मेथड बेसिकली लगता है। Unitary method in one variable आपने पढ़ा होगा, मैंने बहुत ये नहीं था कि 0.8 metre cube volume is occupied, is occupied by 0.8 metre cube volume is occupied by one box, है ना, 0.8 metre cube volume is occupied by one box, ठीक है। तो 1 मीटर cube कितना, 1 मीटर cube volume कितना ऑक्यूपाई करेगा, 1 बाई 0.8 बॉक्स, ठीक है। उसके बाद क्या है कि इसका जो मल्टीप्लिकेशन आएगा कितना आएगा, सिक्स फोर जो ट्वेंटी फोर, ट्वेंटी फोर थ्री जो सेवेंटी टू, सेवेंटी टू सात सौ बीस, seven twenty, six four twenty four, twenty four three seventy two, और उस पर तीन जीरो आ जाएगा, एक दो तीन जीरो आ जाएगा, ठीक है ना। इतना volume है टोटल, तो इतना volume में is occupied by one point zero point eight into seventy two hundred. तो आप ये यूनिटरी मेथड लगा सकते हैं, अगर ये सीधा आपको नहीं समझ में आ रहा तो बेसिकली ये यूनिटरी मेथड से किया गया हुआ है, ठीक है ना। तो ये लास्ट पार्ट जो आ गया ये 72,000 डिवाइडेड बाई 0.8 वही यहाँ पर किया गया है, ठीक है। ये यूनिटरी, यूनिटरी मेथड से आता है ऐसा, ठीक है। तो ये मैंने आपको क्या बताया है बेसिकली यूनिटरी मेथड, ये, ये यहाँ तक कैसे पहुँचे, जिनको अगर किसी को डाउट हो कि इस वाले पोर्शन पर कैसे पहुँचे, मतलब ये ऐसे कैसे लिख दिया volume of godown divided by one box, तो ये यहाँ पर इसका जवाब है कि 0.8 मीटर cube volume जो है एक बॉक्स का है, ठीक है। तो 1 मीटर cube कितने का होगा, 1 बाई 0.8 बॉक्स का, ये इधर चलो डिवाइड में चला जाता है, तो स-, इ-, इतना volume में कितना बॉक्स आ जाएगा, तो ये इन-, इसे मल्टीप्लाई कर देंगे, ठीक है। उम्मीद है आपको ये चीज़ आता होगा, मतलब यूनिटरी मेथड आता होगा। नेक्स्ट सवाल, a rectangular paper of width 14 centimeter, this is width 14 centimeter, rolled along its width and a cylinder of radius इतना is formed, ठीक है, इससे ये एक cylinder फॉर्म कर दिया। Find the volume of the cylinder. तो अब ये देखिए इसमें आप कि इसमें तो सीधा सीधी पता चल गया ना, ये क्या पता चल गया, रेडियस पता चल गया, रेडियस पता चल गया, हाइट पता चल गया, ठीक है। तो अब इसमें तो कुछ बच-, बचा ही नहीं, रेडियस है और हाइट पता है तो हम लोग निकाल सकते हैं। तो ये इसी का बात बारे में बोल रहा था कि ये पेपर है, इसको आपने रोल कर दिया तो ये cylinder बन गया, इसको रोल कर दिया तो cylinder बन गया ये, है ना, ये cylinder जैसा कुछ दिख रहा है ना, ठीक है, वैसा cylinder बन गया। वो चिपकाना पड़ेगा तभी cylinder बनेगा, नहीं तो ठीक है, बस वही किया है। और एक बार ये कर दिया तो आराम से निकल के आ गया। इसी को क्या किया है, इधर की ओर रोल कर दिया है, तो ये इसका cylinder फॉर्म हो गया। ठीक, कुछ भी नहीं था इसमें। और rectangular piece of paper 11, rectangular piece of 11 is folded without overlapping to make a cylinder of height 4 centimeter. Find the volume of the cylinder. तो एक वो सेम ही सवाल है, इसमें फोटो नहीं दिया है, आप इसको पहले समझिए सवाल को। एक रेक्टेंगुलर पेपर है जिसका ये 4 है और ये कितना है, ये 11 है, ठीक है। ये वाला पार्ट लेंथ जो है 11 है, हाइट मतलब विड्थ जो है ये 4 है। इससे क्या हो रहा है, एक cylinder बन रहा है, एक cylinder बन रहा है, ठीक है, सॉरी एक cylinder बन रहा है ऐसा कुछ, इसका हाइट ये है इक्वल टू 4 होगा, और मैंने इसके अलोंग रोल कर दिया, इधर रोल कर दीजिए, रोल कर दीजिए इधर, तो ये वाला जो पेरीमीटर है, सॉरी ये जो पेरीमीटर है आपका, दिस पेरीमीटर जो कितना के बराबर होगा, 11 के बराबर होगा, इक्वल्स टू 2 पाई आर, ठीक है। ये पेरीमीटर कितना होता है, सर्कल का पेरीमीटर, सॉरी सर्कल का सर्कमफ्रेंस कितना होता है, 2 पाई आर होता है। तो ये 11 ही तो रोल होकर पहुंचा होगा, ठीक है। ये हम पहले बात कर चुके हैं, जस्ट इन केस किसी को ना समझ में आया हो। तो बेसिकली ये बोल रहा है कि ये अपना 4 है, ये अपना 11 है, तो अगर हम इसको रोल करेंगे तो इसका जो पेरीमीटर आएगा, सॉरी मतलब सर्कमफ्रेंस जो आएगा इस सर्कल का, ये जो सर्कल यहाँ बना इसका जो सर्कमफ्रेंस आएगा that will be equal to तो लेंथ, ठीक है। तो इसका क्या हो गया, यहाँ, यहाँ से आप आर का वैल्यू निकाल लीजिए, R equals to eleven by two pi, height पता है आपको, ये पता है, तो आप ये आराम से निकाल सकते हैं, ठीक है। इसमें कुछ भी नहीं था, बाकी तो कैलकुलेशन है, कैलकुलेशन उम्मीद करता हूँ आप लोग कर पा रहे होंगे। ये देखिए two pi R equals to eleven लिख दिया, यहाँ से आर का वैल्यू निकाला, आर का वैल्यू ये आ गया, आर का वैल्यू इसमें पुट कर दिया, pi r square h volume है तो आर का वैल्यू यहाँ से पुट किया, एच का वैल्यू कितना था अपने पास 4 था, 4 पुट कर दीजिए, या आंसर आ गया, ठीक। अब एक्सरसाइज पर आ, आ जाते हैं, इसको यहीं समाप्त करते हैं, मैंने यहाँ लेक्चर नहीं समाप्त करते हैं, इसी लेक्चर में इस चैप्टर को समाप्त करते हैं, ठीक है। Given a cylinder tank, in which situation will you find the surface area, in which situation you will find the volume. अब ये cylinder टैंक एक दिया हुआ है, आपको कुछ कैलकुलेट करने के लिए बोला हुआ है, तो किस केस में आप सरफेस एरिया निकालेंगे और किस केस में आप volume निकालेंगे, ये पूछा गया है। To, to find how much it can hold, कितना होल्ड कर सकता है, मतलब यहाँ Capacity की बात आ रही है, ठीक, Capacity की बात आ रही है मतलब volume की बात आ रही है, ठीक है। Number of cement bags required to plaster, plaster तो आप सरफेस एरिया को करेंगे, यहाँ पर सरफेस एरिया की बात आएगा, ठीक है। प्लास्टर सरफेस एरिया करते हैं ना, जैसे अब रूम है तो रूम में प्लास्टर किसको करेंगे, दीवार को करेंगे। अब ये जो स्पेस जहाँ मैं बैठा हुआ हूँ इसको थोड़ी प्लास्टर होता है, ये तो खाली स्पेस है। To find the number of smaller tanks that can be filled with the wall, तो फिल, फिल की बात आ गई, यानी कि अगेन Capacity की बात आ गई, तो यहाँ भी volume आ जाएगा, ठीक है।
अब डायमीटर ऑफ दो cylinder दिए हुए हैं और इन दोनों का ये मेजरमेंट दिया हुआ है। आपको बताना है देख के कि ये बोला है कि without doing calculation can you suggest whose volume is greater, किसका volume ग्रेटर है। तो आपको क्या करना है ना, दिमाग में क्या दोहराना है, पाई आर स्क्वायर एच इसका volume होता है cylinder का, ठीक है। तो पाई तो दोनों केस में पाई सेम ही होगा, तो पाई को हम हटा देते हैं। जस्ट हमको ये बताना कि इसका ज़्यादा किसका कम होगा, कैलकुलेशन नहीं करनी यहाँ अभी तक बोला है। जब बोलेगा तब हम पाई को लेके आएंगे, लेकिन पाई का फैक्टर तो दोनों में सेम ही है। कोई भी नंबर अगर दो से मल्टीप्लाई हो रहा है, दो नंबर है, दो से मल्टीप्लाई हो रहा है, तो जो नंबर बड़ा होगा वो, वो दो से मल्टीप्लाई होकर भी बड़ा ही आएगा, और जो नंबर छोटा होगा वो दो से मल्टीप्लाई होकर भी छोटा ही आएगा। इसलिए पाई चूंकि दोनों में सेम है तो हमको उससे मतलब नहीं है, जो डिफरेंट हम उसकी बात करते हैं। तो बेसिकली हमारे पास क्या है, R into R into H, ठीक है, इसी से हम कंपेरिजन कर लेंगे, ठीक है। तो इसका देखिए पहले वाले केस का ए के लिए क्या है, रेडियस कितना थ्री पॉइंट फाइव है, थ्री पॉइंट फाइव है into three point five into H कितना चौदह है, ठीक है। चौदह को क्या लिख सकते हैं, थ्री पॉइंट फाइव इंटू थ्री पॉइंट, हम क्या करते हैं कि चौदह को सात लिख लेते हैं, ठीक है, क्योंकि सात के फैक्टर में चल रहा है, इंटू इसको सेवन कर लेते हैं, तो यहाँ से दो निकलेगा, सेवन इंटू टू फोर्टीन होता है, तो यहाँ पर इंटू टू आएगा, सेवन इंटू टू आएगा, तो टू हम इसके साथ मल्टीप्लाई कर देंगे इसके साथ, तो ये सेवन आ गया, ठीक है। तो यहाँ से हमको क्या पता लग गया, ये समझ में आ रहा है ना आपको, ठीक। बेसिकली फोर्टीन था तो फोर्टीन में से मैंने दो का फैक्टर निकाल दिया, सात लिख दिया, दो का फैक्टर मैंने इसको दे दिया, थ्री पॉइंट फाइव तो वो सात हो गया। बी पर आ जाइए, बी इक्वल्स टू फोर्टीन है यहाँ पर, तो seven into seven into seven, ठीक है। आर कितना हो जाएगा, फोर्टीन डायमीटर है तो रेडियस आर सेवन हो जाएगा, तो R square seven into seven into seven. अब इन दोनों कंपेरिजन कीजिए तो क्या दिख गया, ये सेवन सेम है, ये सेवन सेम है, ये सेवन सेम है, ये सेवन सेम है, और ये क्या है, छोटा है, ये बड़ा है, मतलब कि बी का जो है volume बड़ा होगा। कितना बड़ा होगा ये हमको नहीं पता चल पाएगा यहाँ से, क्योंकि वहाँ पर तो फिर पाई का फैक्टर मल्टीप्लाई करना पड़ेगा, फिर आप माइनस करेंगे तभी होगा, या रेशियो निकालना है तो डिवाइड करेंगे तो रेशियो पता चलेगा। लेकिन हमको ये पता चल गया कि बी वाला का जो है वो बड़ा है, क्योंकि इसके पास एक टू का फैक्टर एक्स्ट्रा है, ठीक है। क्या करेंगे इसको सेवन के सेवन को क्या लिख सकते हैं, सेवन को लिख सकते हैं थ्री पॉइंट फाइव इंटू टू, तभी तो बैलेंस होगा। अब ये देखिए ये सारा कुछ सेम आ गया, लेकिन टू का फैक्टर बी के पास एक्स्ट्रा है, टू का फैक्टर एक्स्ट्रा है मतलब कि बी का जो volume है वो ज़्यादा आएगा, ठीक है। Verify it by finding the volume of both the cylinders. तब बोथ द सिलेंडर्स का वैल्यू आप फाइंड कीजिए, इसमें तो कुछ रहा ही नहीं, रेडियस पता है, हाइट पता है, तो volume तो हम निकाल ही लेंगे। Check whether the cylinder with greater volume also has greater surface area. अब ये सवाल अच्छा हो जाता है, यहाँ पर थोड़ा सा इसको लेंदी कर दिया, तो ग्रेटर volume तो हमको पता चल गया अभी, आप निकाल के देख लीजिए कि क्या एक्चुअली इसका वैल्यू है, क्या इसका सरफेस एरिया ज़्यादा होगा, ठीक है। सरफेस एरिया का check whether the cylinder with greater volume has greater surface area. तो अब इसका सरफेस एरिया क्या आ जाएगा, सरफेस एरिया का फॉर्मूला हमको पता है कि क्या हो जाता है, टू पाई R H plus R, ठीक है। ये सब टोटल सरफेस एरिया ये आता है, दोनों ही के केस में निकाल लीजिए किसका बड़ा है वो आप बता दीजिए कि भाई जो जिसका volume ज़्यादा है उसका ज़्यादा बड़ा है या नहीं है, वो आपको वैल्यू निकाल के पता चल जाएगा, ठीक है। इसमें कुछ अब सॉल्व मतलब इसमें सिर्फ आप कैलकुलेशन बच गया, आप कैलकुलेशन आप कीजिए, ठीक है। थोड़ा लेंदी कर दिया इसको, बट ठीक है, कोई बात नहीं। आपने ये समझ लिया ना कि बिना कैलकुलेशन किए हम कैसे बता सकते हैं कि किसका volume ज़्यादा बड़ा है, तो आपको थोड़ा तो ये लगाना ही पड़ेगा। मतलब find the height of cuboid whose base is base area जो दे रखा है एंड volume इज इतना दे रखा है, तो मेरे को क्या दे दिया बेसिकली रेक्टेंगुलर शीट जो था अपना पेज उसका ये एरिया दे दिया और कॉपी का volume दे दिया, ठीक है। तो इस this into height equals to equals to volume, height के मल्टीप्लाई करेंगे तो ये volume आएगा, ठीक है। ये volume आ गया हमारे पास। अब ये इससे इसको डिवाइड कर दीजिए, हाइट का वैल्यू आ जाएगा, कुछ नहीं था इसमें। A cuboid, a cuboid is of dimension this, how many small cubes with this can be placed in the given cuboid, ठीक है। तो ये है, इसका volume कितना आ गया, sixty into fifty four into thirty, तीन सौ सेंटीमीटर है यानी सेंटीमीटर cube आ जाएगा, ठीक है। Divided by volume of one cuboid, sorry one cube का volume कितना है, वन cube का volume हो जाएगा six into six into six centimetre cube, ठीक है। अब सेंटीमीटर से ये कट गया और इसको आप डिवाइड करके देख लीजिए कितना आता है, सिक्स वन जा सिक्स टेन जा सिक्स वन जा सिक्स नाइन जा सिक्स वन जा सिक्स फाइव जा, ठीक है। नाइन फाइव जा फोर्टी फाइव, फोर्टी फाइव चार सौ पचास, चार सौ पचास इसका आंसर हो जाएगा। अब देखिए इसमें यूनिट नहीं आ रहा है, चार सौ पचास जब मैंने लिखा है तो ये नंबर पूछा है ना, तो नंबर पूछा यूनिट नहीं आ रहा है। क्यों यूनिट नहीं आ रहा है? क्योंकि यूनिट यहाँ पे कैंसिल हो जा रहा है, ठीक है। ये सब छोटी बातों का आप ध्यान रखिए, क्योंकि एक टीचर अगर अड़ियल हुआ तो मार्क्स काट लेगा। Find the height of cylinder whose volume is इतना। अब ये देखिए यहाँ पर एक यूनिट का मिसमैच है, यूनिट का क्या है, मिसमैच है, तो हम लोग उसको मिसमैच को भी हैंडल करेंगे। थोड़ा इसको मैं ऊपर कर देता हूँ ताकि मेरे को स्पेस मिल जाए। देखिए थोड़ा क्या होता है ना, पढ़ाई ऐसा चीज़ है ना, पढ़ाई क्या मतलब जीवन में कुछ भी आप करेंगे ना, जो रोज़ करेंगे ना वो आपको बोर करता ही है, ठीक है। बहुत बेसिक चीज़ है कि जीवन में जो भी चीज़ आप रोज़ करेंगे वो आपको बोर करेगा ही, ठीक है। रोज़ अगर चावल दाल आपको खिलाया जाए तो एक एक महीने बाद या दो महीने बाद या बहुत आप बोर नहीं होते हैं तो एक साल बाद आप बोर हो ही जाएंगे चावल दाल खाते खाते, तो आपको चाहिए होगा थोड़ा डोसा इडली सांभर कुछ तो मिल जाए, है ना। तो पढ़ाई बोरिंग चीज़ है, तो आप इसको क्या है कि उस बोरिंग पार्ट को आप रोज़ दिन कीजिए, क्योंकि अल्टीमेटली आपको कुछ मोटिवेशन ऐसा होना चाहिए जो आपको आगे लेके जाए, ठीक है। चलिए, अ cuboid इज, ये तो हो गया ना, ये find the height of cylinder whose volume is इतना, height of cylinder whose volume इतना and diameter of the base is इतना, ठीक है। यानी Diameter ऑफ द बेस इतना है तो रेडियस कितना हो गया, सत्तर सेंटीमीटर हो गया, और हुज volume इज इतना, volume कितना है one point five four metre cube, तो volume equals to two pi टू पाई नहीं आएगा, pi r square into h, ठीक है, volume ये आ गया। अब यहाँ पे पाई का वैल्यू क्या था, ट्वेंटी टू बाई सेवन रख लीजिए, आर का वैल्यू कितना दे दिया, सेवेंटी सेंटीमीटर, सेवेंटी का स्क्वायर सेंटीमीटर, ऐसा नहीं, इसको थोड़ा ऐसा लिखिए, सेवेंटी सेंटीमीटर का स्क्वायर, ठीक है। हाइट कितना है, हाइट हमको खोजना है। volume कितना दे रखा है, one point five four, one point five four metre cube, ठीक है। मीटर cube से सेंटीमीटर cube जाने के लिए one metre equals to hundred centimetre, यानी कि इसको हम लिख सकते हैं one point five four into one metre के बराबर, one metre equals to hundred centimetre, one metre equals to hundred centimetre, ठीक है। One metre square equals to hundred zero zero चार zero centimetre square, one metre cube. ये मैं बार बार लिख रहा हूँ क्योंकि आपको ध्यान रहे चीज़ों का, सेंटीमीटर cube, ठीक है ना। क्यों क्या है ऐसा हम लोग बात कर चुके हैं इस बारे में। तो ये सीधा सीधी वन मीटर cube का वैल्यू उठा के यहाँ पुट कर दीजिए, मीटर cube से सेंटीमीटर cube में चला जाएगा, टेन की पावर सिक्स सेंटीमीटर cube, ठीक है। इसका भी अब सेंटीमीटर है, ये हाइट है, है ना। तो अब इसमें कुछ नहीं रहेगा, आप इसको सीधा सॉल्व कर लीजिए, एच इक्वल्स टू, ठीक है, इसको पॉइंट हटा देंगे तो ये दो जीरो यहाँ से गायब हो जाएगा, ये मैंने बाई हंड्रेड लिख सकते हैं ना, पॉइंट हटा के, पॉइंट हटा के बाई जीरो बाई हंड्रेड लिख सकते हैं, हंड्रेड ये नीचे है और तो दो जीरो इसके पास है, छः जीरो इसके पास है, तो इसमें से माइनस हो जाएगा, मतलब कट जाता है। तो one fifty four into ten की पावर फोर हो गया, ठीक है। इसको नीचे लिखिए twenty two into seventy centimetre into seventy centimetre, ठीक है। ऊपर क्या जाएगा सेवन और सेंटीमीटर cube, ठीक है। तो ये cube है, यहाँ दो सेंटी, एक सेंटीमीटर दो सेंटीमीटर, यहाँ पे एक सेंटीमीटर यहाँ बचा हुआ रह जाएगा, इसलिए हाइट का आंसर सेंटीमीटर में आएगा, ठीक है। अब इसको सॉल्व कर लीजिए, कुछ नहीं बचा है इसमें, सीधा सीधी फंडा लगाना है आपको, ठीक है। इलेवन टू जा, इलेवन वन जा, फोर, इलेवन फोर्टीन जा, ठीक है, फोर्टीन टेन की पावर फोर सेवन। अब इसको तो काट सकते हैं ना, इसमें कुछ ऐसा है नहीं, अब इसको सॉल्व कर लीजिए, आ जाएगा आंसर, ठीक है। मतलब कॉन्सेप्ट वाला पार्ट मैंने बता दिया है, कैलकुलेशन वाला पार्ट आप देख लीजिए, ठीक है। चलिए नेक्स्ट सवाल, एक मिल्क टैंक है जो कि cylinder के फॉर्म में है, इसकी रेडियस कितनी दे रखी है, वन पॉइंट फाइव मीटर दे रखा है, ठीक है, एंड लेंथ कितना दे रखा है, इतना। Find the quantity of milk in litres that can be stored in the tank, ठीक है। तो इसका volume कितना हो जाएगा, इसका अब मिल्क टैंक है ना, cylinder के फॉर्म में है, इसका volume हो जाएगा volume of milk tank equals to पाई आर कितना है भाई, radius 1.5 metre, pi r square into h, h कितना है 7 मीटर्स, ठीक है। ये इसका volume आ गया। तो ये volume आ गया तो हम इसे एक चीज़ तो देख ही सकते हैं ना, ये मान लीजिए मीटर को हम बाहर निकाल लेते हैं तो पाई 1.5 का स्क्वायर, ठीक है, 1.5 15 स्क्वायर कितना आता है, 225 होता है, 225 यानी कि 2.25 आ जाएगा इसका वैल्यू, यानी कि 225 बाई हंड्रेड लिख सकते हैं इसको, 2.25 मतलब 1.5 का स्क्वायर जो होता है दैट इज़ 2.25, ठीक है। कैसे हमने निकाला, 1.5 को हम क्या बोल सकते हैं, पंद्रह बटे दस, ठीक है। अब इसका स्क्वायर निकालना है तो क्या करेंगे, 15 का स्क्वायर 225, 225, ठीक है, करके देख लीजिए उतना ही आता है बाई हंड्रेड, ठीक है। 10 का भी स्क्वायर करेंगे ना आप तो इक्वल टू 2.25 आ जाता है, यही मैंने यहाँ पे लिखा है 2.25, ठीक है, इंटू सेवन, ये मीटर यहाँ से निकला तो मीटर cube, मीटर cube आ गया, ठीक है। एक मीटर cube बराबर कितना लीटर होता है, आंसर क्या पूछा है, लीटर में पूछा है, मैंने आपको बताया था ना एक मीटर cube बराबर 1000 लीटर होता है, ये हम लोग ऊपर देख चुके हैं, एक बार फिर से देख लेते हैं, ठीक है ना। कहाँ गया, नीचे ही है क्या, अरे हाँ यहाँ है ना, एक मीटर cube, मैंने बोला था ना, मेरी माने तो ये याद रखिए, 1 metre cube equals to 1000 litre, ठीक है। तो हम लोग क्या करेंगे, नीचे जो हम लोग सवाल सॉल्व कर रहे थे इसे मीटर cube को हटाएंगे, ठीक है, मीटर cube को हटाएंगे और क्या लिख देंगे यहाँ पर 1000 लीटर। अब इसको सॉल्व कर लीजिए, ज़्यादा कुछ बचा नहीं है, इक्वल टू कर ही देता हूँ मैं twenty two by seven, generally मैं नहीं करता हूँ, अवॉइड करता हूँ, बट ठीक है। Two twenty five by hundred लिख सकते हैं, इंटू सेवन इंटू थाउजेंड। अब ये कट गया, ये कट गया, दो जीरो कट गया, सात से सात कट गया, नीचे कुछ नहीं बचा है ना, ये 10 बचा है, 225 बचा है, 22 बचा है, यानी कि 220 इंटू 225 लीटर, मल्टीप्लाई कर लीजिए, आंसर आ जाएगा, ठीक है। थोड़ा ये लंबा हो रहा है, दो सवाल बचा देख ही लेते हैं। इफ अब यहाँ एक सवाल है, ठीक है, अच्छा सवाल है ये, ये सब दिमाग खोलने वाला, ये सब क्या है, जो न्यूमेरिकल बेस्ड है ना, जो फार्मूला बेस्ड है, उसमें मतलब कुछ ज़्यादा दिमाग नहीं लगाना होता है, बस फार्मूला लगाइए काम हो जाता है, थोड़ा बहुत इधर उधर कीजिए काम हो जाता है। दिमाग कहाँ लगाना है, ये वाला जो एक सवाल आ रहा है अभी, उसमें दिमाग लगाना है, ठीक है। जल्दी से क्विक क्या बोला, each edge of cube is doubled, ठीक है, how many times will surface area increase, how many times is volume increase. Cube का एज को डबल कर रहे हैं, यानी कि पहले ए था, ठीक है, पहले ए था, अभी क्या हो गया, टू ए हो गया, ठीक है। तो पहले क्या पूछा है, सरफेस एरिया पूछा ना, टी एस ए पूछा है, टी एस ए और volume. तो टी एस ए कितना हो जाएगा, टी एस ए हमारा क्या था याद कीजिए, सिक्स ए स्क्वायर हमारा टी एस ए था, सिक्स ए स्क्वायर। यहाँ पे क्या बन गया, सिक्स इंटू टू ए का square equals to six into two A का स्क्वायर कितना होता है, four A square equals to twenty four A square. ठीक है, volume कितना था, ए cube, यहाँ पे क्या हो जाएगा टू ए cube, ठीक है, जो साइड है उसकी उसी का तो, अ, cube करते हैं, two A cube, two A cube क्या हो जाएगा, टू टू जा फोर, फोर टू जा एट, एट ए cube. तो volume कितना हो गया, बढ़ गया, हाउ मेनी टाइम्स volume बढ़ गया, ये ए cube था, एट ए cube हो गया, एट टाइम्स बढ़ गया, एट टाइम्स इसका volume बढ़ गया। खाली एज डबल करने से volume एट टाइम्स बढ़ गया। और एज डबल करने से लेटरल सरफेस एरिया कितना बढ़ गया, सॉरी टोटल सरफेस एरिया कितना बढ़ गया, सिक्स ए स्क्वायर था, ट्वेंटी फोर ए स्क्वायर, तो सिक्स ए स्क्वायर को ट्वेंटी फोर ए स्क्वायर से भागा दीजिए, सिक्स फोर जा ट्वेंटी फोर, फोर टाइम्स, फोर टाइम्स। ठीक है, इजी था सवाल। ठीक है, तो हमने क्या किया कि एक पहले ये था, अभी इंक्रीज होके इसका साइड टू ए हो गया, डबल हो गया बेसिकली। तो जब ये था तो total surface area six A square था और volume ए स्क्वायर था। जब इसका हमने साइड डबल कर दिया तो total surface area twenty four A square आ गया और volume एट ए cube आ गया। ठीक है, तो हमने क्या किया, इसका रेशियो निकाले, eight A cube divided by A cube equals to eight आ गया, यानी कि एट टाइम्स हो गया। सिमिलरली फॉर इसके लिए टी एस ए के लिए क्या था, टी एस ए के लिए देखिए ट्वेंटी फोर ए स्क्वायर था बाद में, और पहले कितना था, पहले था सिक्स ए स्क्वायर, तो यहाँ क्या आ जाएगा सिक्स वन जा सिक्स फोर जा, यानी फोर टाइम्स। ठीक, दिस इज डन। लास्ट सवाल देखते हैं और एंड करते हैं लेक्चर को। Water is pouring into a cuboidal reservoir at the rate of 60 litres per minute. ठीक है, रेट बता दिया 60 लीटर्स पर मिनट। ठीक है, पर मिनट 60 लीटर उसमें फिलअप हो रहा है, एक cuboidal रिजर्वायर है। ठीक है, if the volume of the reservoir is 108 metre cube, find the number of hours it will take to fill the reservoir. ठीक, तो हमको बोल रहा है कि एक मिनट में, एक मिनट में नहीं, 60 लीटर जो है, लीटर्स बेसिकली 60 लीटर जो है उसको भरने में एक मिनट का समय लग रहा है। ठीक है, तो एक लीटर भरने में कितना समय लगेगा, वन बाई सिक्सटी मिनट लगेगा। ठीक है, यहाँ तक क्लियर है। अब पूछा है कि 108 मीटर cube, 108 मीटर cube को आप पहले कैलकुलेट करके दिखा देंगे कि 108 मीटर cube है ना, तो 1 metre cube equals to 1000 litre हमने पढ़ा था, इक्वल टू कितना हो जाएगा 108 इंटू थाउजेंड लीटर, यानी क्या हो गया 108 एक दो तीन जीरो इतना लीटर। तो ये हमसे पूछ रहा है कि एक लीटर भरने में इतना समय लगता है, तो 108,000 लीटर भरने में कितना समय लगेगा, one by sixty into one zero eight zero zero zero. ठीक है, अब इसको सॉल्व कर लीजिए, कुछ नहीं रहा है इसमें।
ठीक है, थोड़ा बड़ा नंबर, डरिए मत, धैर्य रखिए, हो जाएगा। इसको जीरो से जीरो काट दिया। सिक्स को कि, कितनी बार में काट सकते हैं, एक सौ आठ को काटने की कोशिश कीजिए। सिक्स वन जा सिक्स, दस दस लेके चले थे ना, चार हाथ में रहा, एट हो गया, सिक्स एट जा फोर्टी एट, और दो जीरो पहले से था। ठीक है, यानी कि अठारह सौ मिनट्स लगेगा। ठीक है, अठारह सौ मिनट कितना होता है, इसको साठ से डिवाइड कर दें अगर, तो अठारह सौ divided by sixty equals to hour दे देगा हमको। ये ये कट गया, यानी कि सिक्स दीजिए, six thirty equals to thirty hours हो जाएगा। ठीक है, थर्टी आवर्स। ठीक है, कुछ भी नहीं किया, आपको ये यूनिटरी मेथड समझ में आ गया होगा। उसके बाद क्या था कि ये इसको सॉल्व करना था। ठीक है, one by sixty into one zero eight के साथ तीन जीरो। तो अब उसको आप जैसे आपको अगर काटने में आसानी पड़ता है तो काटिए, नहीं आपको डिवाइड करने में आसानी पड़ता है तो आप डिवाइड कीजिए। ठीक है, तो जीरो जीरो तो कट ही जाता है, ये तो बहुत आसान पार्ट था। One zero eight zero zero इसको आप क्या कर सकते हैं, छः से डिवाइड दीजिए। ठीक है, सिक्स वन जा सिक्स, चार आ गया, आठ आ गया, सिक्स सिक्स एट जा फोर्टी एट, तो अठारह आ गया, ये फोर्टी एट हो गया, ये कट गया, ये दो जीरो बचा, यहाँ दो जीरो चला जाएगा, यानी कि अठारह सौ मिनट आ जाएगा। अठारह सौ मिनट को घंटे में बदल सकते हैं, साठ से डिवाइड कर देंगे तो वो आवर में चला जाएगा। ठीक है, चलिए इसके साथ ये लेक्चर समाप्त होता है। नमस्कार। एक मूवी था तिरंगा, ठीक है, तिरंगा, तिरंगा मूवी में था। आज के मुख्य समाचार ऐसे हैं, कोई देखिएगा वो डायलॉग यूट्यूब पे डालिएगा, तिरंगा मूवी समाचार वाला वीडियो।
नमस्कार, आज का डायलॉग, आज का न्यूज़ जो है वो कुछ इस प्रकार है। ब्रिगेडियर सूर्य प्रताप सिंह ने गेंडा स्वामी को गोली मार दिया।
चलिए, thank you, bye, next chapter मिलते हैं जल्दी।